असलाम मैं आप लोगों की साइर रहे हूं बर्गर पेटी संपAud बनानी की रिस्पेय अब इस वीडियो में बर्गर पेटी और बर्गर को किस तरह से असम्बल करना हूँ रहे करों सब्मार की सब्सक्राइब अब इस चिकन को हम एक चौपर में डालेगे अगर आपके पास चौपर नहीं है तो यहाँ पर आप मिक्सर भी यूज़ कर सकते हैं अब इसमें हूं दो मीडियम साइज के प्याज एड़ करेगे तीन हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम्यां जादा एड़ कर सकते हैं थोड़ा सा फ्रेश धनिया 1 teaspoon chili flakes 1 teaspoon mix hops नमक to test के हिसाब से 1 tablespoon yellow mustard paste 1 tablespoon corn flour 1 tablespoon butter Bereich अर फ्ती स्पून ब्लाक पेपर इसे घ्राइं कर लेंगे, случаřि में यहां पर जिंजर कालिक पेेश्ड डाला भूल गई थी, तो यहां पर अभी मैं अब इसे चुरू में ही एड़ कर दीजिएगा यह अल्री ग्राइंड हो चुका है बट इसमें मैं जिंजर गालिक पेस्ट दाल कर इसे एक बार और थोड़ा सा मिक्स कर लोगी इसे हमें उस तरह से ग्राइंड करना है जैसे हमारा जो सीख या कबाब का टेक्चर होता है उसे में उतना ग्राइंड करना है अब इसे हम एक बोल में निकाल लेगे परहातों पर ऑईल लगा कर इसकी हम इस तरह से पेटीज बनाएंगे इस मिक्स्टर से आप 12 पेटीज आसानी से बना सकते हैं अब इस पेटीज को कोट करने के लिए यहां पर मैं आल परपस लेरी हूं मैदा यहां पर मैंने एग वाश लिया हुआ है अंड़ों कि अच्छे से फेट लिया है कि अच्छे से निक रीडों कि पेटी लिए है इससे क्रिस्पी करने के लिए सभी पेटीज की कोटिंग हम इसी तरह से कर लेगे और इसे हम आदे से एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देगे फ्रिज में रखने से यह और ज्यादा अच्छा और क्रिस्पी बनेगा आदा घंटा हो चुका है अब हम पेटीज को फ्राइ कर लेगे इसे हम दोनों साइट से अच्छी तरह से गोल्डन और क्रिस्प होने तक फ्राइ करेगे यह अच्छी से फ्राइ हो गया है इसे अब हम इक टीशू पेपर पर निकाल लेगे ताकि इसका जो एकसे साइल है वो इसमें एब्सॉब हो जाए बर्गर के लिए हम बर्गर सॉस रेडी कर लेते हैं इसके लिए हम एक बोल में तीन टीबल स्पून म्यानीज लेगे वन टीबल स्पून चिली सॉस टू टेबल स्पून टेमेटो केचप वन टेबल स्पून मस्टर्ड पेस इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेगे बर्गर सॉस रेडी है अब हम बर्गर को असेंबल करना शुरू करते हैं इसे असेंबल करने के लिए सबसे पहले हम बर्गर बंस को कट करके इसे हलका सा फ्राई कर लेगे फ्राई करने के लिए पैन पे हम थोड़ा सा बटर दालेगे और इसे हम इसके दोनों साइट्स को हम अच्छे से फ्राई कर लेगे इस तरह से फ्राई करने से जो बंस है वो सॉफ्ट हो जाते हैं पकाने में और जादा टेस्टी लगते हैं अगर आप चाहे तो इस स्टैप को आप इसके भी कर सकते हैं बर्गर को असेंबल करने के लिए यहां पर जो हमने सॉस तायार किया है मैंने वो लिया है और यहां पर मैंने सलाट रखा हुआ है कट करके इसमें मैंने यहां पर लेटिस लिया है टमाटर को मैंने स्लाइस में कट करके रखा है और प्यास को भी मैंने इस तरह से स्लाइस म वो भी रेडी है यहाँ पर आप लेटिस अगर आपके पास अविलेबल नहीं है तो उसकी जगा पर यहाँ पर पत्ता गोभी भी यूज़ कर सकते है अब हम बर्गर को असेंबल करेगे इस तरह से पहले सॉस लगाएगे फिर यहाँ पर लेटिस रखेगे चिकन पैटी रखे प्याज और टमाटर के स्लाइसिस रख देगे इस सेम सॉस मैंने स्क्वीज बोटल में भरके रखा है थोड़ा सा और में इस पर डाल दोंगी यह डालने के बार वर्गर के दूसरे साइट से इसे हम बन कर देगे पर्गर बिल्कुल रेडि है इससे हम टमेटयोच्टैप के साथ और फ्रिंच फ्रैप के साथ संफ करेगे स्थ सुनकिव मोशच मैं भरके वर्गर ईबना सकता इस रेसिपी को अब जरूर ट्राइ कीजिए और आपको यह पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें बैल आइकन जरूर प्रेस करें ताके मेरी रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें